आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमारा आज का क्वेश्चन है, सीखे हुए ज्ञान, कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है प्रेरणा, दूसरा है सीखने का स्थानांतरण, तीसरा है भग्नाशा और चौथा है चिंता। तो चलिए देखते हैं हम लोग कि हमारा क्वेश्चन क्या कहता है। सीखे हुए ज्ञान, कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को क्या कहते हैं? सबसे पहले हम जानते हैं कि अधिगम के कौन से तत्व होते हैं या फिर कितने तत्व होते हैं। तो अधिगम जो है, अधिगम के तीन तत्व होते हैं। इसमें से जो पहला तत्व होता है वो होता है नए कौशल को, नए कौशल को सीखना। और दूसरा जो तत्व होता है वो होता है उस सीखे हुए कौशल को लंबे समय तक, लंबे समय तक बरकरार रखना या फिर याद रखना। और तीसरा जो हमारा कौशल होता है वो तीसरा कौशल होता है सीखे हुए कौशल को ज़रूरत पड़ने पर, ज़रूरत पड़ने पर उपयोग में लाना, यानी कि जो भी हमने कौशल सीखा है उसको जब उपयोग या फिर ज़रूरत पड़ती है तो उसको उपयोग में लाया जाए। तो यहाँ पे हमारे अधिगम के तीन तत्व होते हैं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया रखा है प्रेरणा, तो सीखे हुए कौशल का अन्य परिस्थितियों में प्रेरणा के लिए उपयोग कर सकते हैं। और आगे चलते हैं सीखने का स्थानांतरण, यानी कि जो ये जरूरत पड़ने पर उपयोग में लाना, ये स्थानांतरण भी कहा जाता है इसको। ये भग्नाशा है, भग्नाशा यानी कि तनाव, इसका अर्थ होता है तनाव। तो सीखे कौशल से हमें कोई तनाव तो नहीं आता या फिर हम तनाव के लिए उसका उपयोग तो नहीं करते। और है चौथा चिंता, तो यहाँ पे सीखे हुए कौशल का चिंता भी करना कोई महत्व की बात नहीं है। तो यहाँ पे जो है हमारा सबसे सही ऑप्शन होगा सेकंड वाला, सीखने का स्थानांतरण। तो ये second option is right answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।